Hello everybody, welcome to your own channel Study Blaster and my name is Dinesh Arya. आज का हमारा नाइन्थ नंबर का लेक्चर है फैक्चुअल डिस्क्रिप्शन की सीरीज़ के अंदर, और इससे पहले के जो एट लेक्चर हैं वो आप प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। वहाँ पर आपको एक फैक्चुअल डिस्क्रिप्शन की एक पूरी प्लेलिस्ट मिलेगी, उसमें आप इससे पहले के जो एट लेक्चर हैं वो आराम से देख सकते हैं, जो कि आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो आज नाइन्थ लेक्चर में हम करेंगे Demerits of City Life, यानी कि शहरी जीवन के जो दोष हैं वो क्या-क्या हैं। तो देखिए, the benefits of city life are shared by the rich, यानी कि शहर की सुविधाओं का जो भोग है वो किसके द्वारा होता है, केवल धनी लोग ही उसका भोग करते हैं, जो रिच पर्सन है वो ही उसका भोग करते हैं। They are not for poor people, यानी कि गरीबों के लिए सुविधाएँ नहीं हैं। The poor live in slums, huts etcetera, जो गरीब लोग हैं वो स्लम्स में, बस्तियों में रहते हैं या झोपड़ियों में इत्यादि में रहते हैं। They do not get even pure air, what to speak of other good things. अगर दूसरी चीज़ों की तो बात आप छोड़ ही दीजिए, उन्हें शुद्ध हवा तक जो है वो नसीब नहीं होती है। They often fall victim to diseases, और अक्सर बीमारियों के शिकार भी जो है गरीब लोग हो जाते हैं। They can't afford to live in good houses, और वो अच्छे घरों में रहना जो है उस चीज़ को भी वो अफोर्ड नहीं कर सकते हैं। Due to heavy traffic pollution also burgeons there, यानी कि भारी ट्रैफिक के कारण जो पॉल्यूशन है वो भी यहाँ पर इंक्रीज़ होता रहता है। बर्जन्स यहाँ पर इंक्रीज़ के लिए आता है, ध्यान रखिएगा किसके लिए आता है, इंक्रीज़ के लिए यहाँ पर बर्जन्स शब्द आता है। तो हैवी ट्रैफिक के कारण जो शहरों में पॉल्यूशन है वो भी इंक्रीज़ होता रहता है। There are more crimes in a city than in a village, यानी कि गाँवों की तुलना में अगर हम देखें तो शहरों में जो क्राइम है, जो अपराध है वो बहुत ज़्यादा होते हैं। In a city accidents are common, शहरों के अंदर एक्सीडेंट्स जो हैं वो कॉमन है, यानी कि सामान्य बात है। In a village people live in a friendly way, गाँव के अंदर अगर हम देखें तो लोग जो हैं फ्रेंडली तरीके से रहते हैं, एक दूसरे के बीच मिलजुल कर रहते हैं। In a city this fellow feeling is found now here, यानी कि शहरों में जो है लोग, अ, इस तरह की जो फीलिंग है, यानी कि आपस में मिलजुल कर जो है वो नहीं रहते हैं, इस तरह की फीलिंग वहाँ पर नज़र नहीं आती है। All good things in a city are for the rich, जो सारी की सारी अच्छी सुविधाएँ हैं, अच्छी चीज़ें हैं, वो केवल धनी लोगों के लिए हैं शहरों के अंदर। The poor can't afford to enjoy them, और गरीब लोगों के पास उन्हें भोगने के, उन्हें, अ, अफोर्ड करने के जो हैं साधन नहीं हैं। In a short, a city is a heaven for the rich but a hell for the poor. अगर हम, अ, इस बात को छोटे शब्दों में कहें तो जो सिटी है, जो शहर है, वो अमीर लोगों के लिए तो स्वर्ग के तरह है, स्वर्ग के समान है, लेकिन गरीब लोगों के लिए ये एक नरक के समान है। तो इस तरह से आज का फैक्चुअल डिस्क्रिप्शन हमारा ख़त्म होता है, और अगले लेक्चर में हम करेंगे ग्लोबल वार्मिंग के ऊपर हमारा लेक्चर रहेगा, तो उसे देखना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। और अगर आज आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और साइड में नोटिफिकेशन बेल ज़रूर प्रेस कर लीजिएगा, क्योंकि अगले वीडियोज़ आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। और इस वीडियो को जितना ज़्यादा हो सके उतने ज़्यादा लोगों तक आप शेयर ज़रूर करें। And thanks a lot for watching this video.